Water is pumped from a mine sump at the rate of 300 meter cube per hour to an inverted conical water tank as shown. The rate of rise in water level in meter per minute at the instant water level reaches at 5 meter height from bottom of the tank is dash rounded up to 2 decimal places. ठीक है, तो ये चीज़ है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले क्या करना है, मैं गिवन पार्ट को समझिए। तो मैं कट पेस्ट का बिजनेस करता हूँ और पहले गिवन पार्ट को समझ लेता हूँ कि ये कहना क्या चाहते हैं जी। ठीक है, तो ये लो, यहाँ से मैंने इसको कट किया और फिर आगे जा कर के मैंने इसको पेस्ट किया और सबसे पहले मैं यहाँ पर गिवन बातें लिखना चाहता हूँ, ओके, ताकि आप मेरे कैलकुलेशंस को समझ पाओ, बाकी कुछ नहीं। तो सोल्यूशन के अंदर सबसे पहला पॉइंट कि ये जो है ये हाइट ऑफ the कोन, ये मेरा कैपिटल एच है, ये आपका परपेंडिकुलर हाइट, ये पूरा डायमीटर ऑफ the बड़ा वाला सर्कल था। तो अगर मैं रेडियस की बात करूँ, ये जो रेडियस है ये आर कितना होगा, ये टेन बाई टू, ये हो जाएगा पाँच। ओके, ये जो यहाँ से पानी भरा है ये वाला एलिवेशन हम मान लेते हैं एक्स, क्योंकि वो रेट ऑफ राइज पूछा था ना, तो राइज अगर एक्स है तो रेट ऑफ राइज जो है D x by D T हो जाएगा ऐसा, with respect to time, correct है। तो ये एक्स है और ये छोटा सा यहाँ पर कोन है तो इसका भी एक रेडियस हम छोटा सा आर मान लेते हैं ऐसा, और ये एंगल थीटा मान लेते हैं क्योंकि ये एंगल क्या है, इसके साथ भी एसोसिएटेड है छोटे वाले राइट एंगल ट्रायंगल के साथ और बड़े वाले राइट एंगल ट्रायंगल के साथ भी एसोसिएटेड है, तो वहाँ पर कैलकुलेशन में मदद मिल जाएगी। ये मैंने गिवन डेटा लिख लिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो वॉल्यूम की कहानी दे रखी है, यूनिट से ही समझ में आ गया, मीटर क्यूब पर आवर, और यहाँ पर पूछा जा रहा है D x by D T की कहानी। तो पहले वो मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ कि जो गिवन था आ, वो क्या क्या था और जो पूछा जा रहा है वो क्या क्या था। सबसे पहले जो वॉल्यूम गिवन था कि d V by D T that is equal to 300 metre cube per hour, ये, और जो पूछा जा रहा है that is rate of rise in water level किसमें, मीटर पर मिनट के अंदर, यानी d x by D T, जिसका यूनिट क्या होगा, मीटर पर मिनट। तो यहाँ से क्लियर हो गया ना क्या, अगर ये हमको फाइंड करना है, ये अगर हमको फाइंड करना है तो मीटर पर मिनट होना चाहिए, तो जो वॉल्यूम के अंदर आवर है वो चलेगा नहीं, तो इसको चेंज करना पड़ेगा। ये आपका ऑब्जर्वेशन होना चाहिए कि मिनट चाहिए तो ये आवर यहाँ पर चलेगा नहीं, इसका कन्वर्जन जो होगा that would be 300 metre cube by 60 minute. Okay, तो ये बेसिकली कितना आ जाएगा, ये 5 मीटर क्यूब बाई मिनट आ जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई। तो ये गिवन डेटा को हमने एनालाइज कर लिया और जो फाइंड करना है अब उस पर आगे बढ़ेंगे। तो आइडिया भी आ रहा होगा कि वॉल्यूम और एक्स, तो volume of a right circular cone कितना होता है, one by three pi r square h. तो वहाँ से ही शुरुआत करेंगे फिर।
फिर उसके बाद differentiation with respect to t की कहानी और बहुत सारी चीज़ें चलेगी, तो एक एक करके जाएंगे। अब देखो जो वॉल्यूम है उसका फॉर्मूला क्या है, volume of right circular cone is equal to one by three pi times radius का square into perpendicular height, correct है। अब मैंने कौन से कोन को देखा, ये वाले कोन को देखा, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि अगर मैंने इस वाले कोन को देखा जिसके अंदर हमको दिखाई दे रहा है that angle है थीटा, राइज है एक्स यानी परपेंडिकुलर हाइट है एक्स, रेडियस है स्मॉल are, तो इसके हिसाब से जो वॉल्यूम ऑफ कोन हुआ that is one by three pi r square into h की जगह हम कहेंगे एक्स, क्योंकि वही हमारा परपेंडिकुलर हाइट है। अब यहाँ पर क्या-क्या चीज़ हमारे काम की है, वॉल्यूम काम का है, एक्स काम का है, क्योंकि d v by d t and d x by d t ये टर्म ये हमारे काम के है। पर ये जो आर स्क्वायर है वो कोई काम का नहीं है और आर स्क्वायर की वैल्यू हमको पता भी नहीं है, कैपिटल आर की वैल्यू पता है, स्मॉल are की थोड़ी ना पता है, तो इसको कहीं ना कहीं एलिमिनेट करना पड़ेगा। अब वो कैसे करेंगे ध्यान से देखना। इसको एलिमिनेट करने के लिए हम, अ, क्या कर सकते हैं, टैन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कह सकते हैं कि टैन थीटा कितना होता है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो ये बन जाएगा आर बाई एक्स। देयरफॉर हम ये कहेंगे कि आर अब बन चुका है एक्स टैन थीटा। अब ये देखो आर तो हट गया बट एक नई बला आ गई, क्या वो है टैन थीटा। देखो एक्स तो हमको चाहिए बट टैन थीटा तो नहीं चाहिए ना, तो टैन थीटा को कैसे एलिमिनेट करें? तो देखो यार ये बड़ा वाला ट्रायंगल आपको मदद करेगा टैन थीटा को एलिमिनेट करने के लिए, ठीक है। तो बड़ा वाला ट्रायंगल क्या कहता है, अब ये हमारा थर्ड स्टेप है ना। बड़ा वाला ट्रायंगल ये कहता है कि एंगल आपका यहाँ पर थीटा है, परपेंडिकुलर हाइट जो है वो कैपिटल एच आपका 15 था और कैपिटल आर आपका 5 था। तो यहाँ पर अगर आप यूज़ करते हो ना टैन थीटा, तो ये कितना बन जाता है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। ये देखो ये बन गया वन बाई थ्री। अब टैन थीटा आपका वन बाई थ्री बन गया। अब ये सब इक्वेशंस आप कलेक्ट कीजिए, पहला इक्वेशन, दूसरा इक्वेशन और ये तीसरा इक्वेशन, तीनों को कलेक्ट करके आप अपना कंक्लूजन बनाइए कि फाइनली देयरफॉर वॉल्यूम किसके बराबर बन गया, जो pi by three r square x था वो बन गया पाई बाई थ्री आर की जगह हमने कह दिया कि एक्स टैन थीटा का स्क्वायर, क्योंकि वो आर स्क्वायर के बराबर है, ठीक है, और इंटू एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या कहा कि ये बन गया pi by three x square into x is x cube, x cube, और फिर जो टैन स्क्वायर थीटा है तो वो वन बाई थ्री का स्क्वायर बन जाएगा। So pi by three x square into one by three का स्क्वायर जो है नाइन। अब इसका कैलकुलेशन कितना हो जाएगा, चलो इसको इधर ही रखते हैं फिलहाल, है ना, इसको कॉपी कर लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। ये कहते हैं कि हमको मिला है ये कि v is equal to pi by three X cube into one by nine. अब हमको क्या चाहिए, d v by d t. So d v by d t that is equal to pi by three, x cube का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, उसके बाद d x by d t into one by nine. तो कुछ चीज़ें कटेगी, थ्री थ्री से कटेगा और बाकी चीज़ें बचेगी। अब उनको क्या चाहिए था कि जब जो आपका राइज है एक्स वो कितना हो जाए, जब ये आपका एक्स पाँच के बराबर है ना, ये पाँच के बराबर हो जाए तब d x by d t कितना होगा। ओके, सो गिवन है, गिवन है कि जब x आपका हो जाए पाँच, सही बात है, ये गिवन है। So x is equal to मैं लिखना चाहूँगा as per the question that is equal to small h that is equal to five और इसका यूनिट है मीटर। बाकी उस समय dv by D T का भी जो कैलकुलेशन है वो कितना है, पाँच मीटर क्यूब बाई मिनट, ये मैंने स्टार्ट में ही बता दिया है। और dx by D T तो हमको फाइंड करना है, बस यही चीज़ें सब्सटीट्यूट करनी है। इसको सब्सटीट्यूट किया, इसको सब्सटीट्यूट किया तो dx by D T आ जाएगा और वही आपका रिक्वायरमेंट है। Therefore five is equal to pi five square d x by d t into one by nine. तो d x by d t कितना आया, ये एक एक बारी कट जाएगा तो basically nine by five pi बच जाएगा। So nine by five pi calculation के हिसाब से ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन आ रहा है। तो आपको कहना है एन ए टी Question था, so zero point five seven is the correct answer up to two decimal places. कैसा लगा?